Neelam Ki recipe में आज आपके साथ मैं शेयर करने वाली हूँ सबकी फेवरेट मूंग दाल का हलवा, जिसे बनाने में आपको घंटों तामझाम करने की ज़रूरत नहीं है। इंस्टेंट मूंग दाल का हलवा आप कैसे बना सकती हैं, जिसमें अगर मूंग दाल को भिगोने की भी ज़रूरत नहीं है और आपका मूंग दाल हलवा इतना टेस्टी बनेगा कि सभी उंगलियां चाटते रह जाएंगे। तो शादियों वाला, हलवाइयों वाला मूंग दाल हलवा हम कैसे बना सकते हैं सिर्फ पाँच मिनट में, वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो मूंग दाल का हलवा बनाने के लिए यहाँ मैंने एक कप लिया है मूंग का दाल और इसे क्या करना है आपको कि थोड़ा सा इसको क्लीन कर लेना है पानी डाल के। तो इसको पानी से अच्छी तरह साफ़ कर लेंगे, भिगोने की ज़रूरत आपको नहीं है, सिर्फ धो लेंगे। उसके बाद इसको क्या करना है कि मिक्सी के पॉट में डाल लेंगे और इसका बिल्कुल फाइन सा पेस्ट बना लेंगे। पानी या दूध डाल के, जिससे भी आप चाहें आप इसका पेस्ट बना सकती हैं, क्योंकि अगर आप दूध डालेंगे तो भी अच्छा है, क्योंकि बाद में हमें दूध डालना होता है, और अगर पानी से आप बना रही हैं तो भी अच्छा है। तो ध्यान रखना है कि पेस्ट आपको बिल्कुल फाइन बना लेना है। तो ये देखिए, अब एक कढ़ाई लेंगे और उसमें डालेंगे यहाँ पे एक कप घी और इसे हम बिल्कुल हाई फ्लेम पे हीट करेंगे। और उसके बाद इसमें हम डालेंगे दो चम्मच सूजी। ये बहुत ही दानेदार, अगर आप चाहती हैं कि आपका हलवा बने बहुत टेस्टी बने तो स्टार्टिंग में आप दो चम्मच सूजी ज़रूर ऐड कीजिएगा। उसके बाद जो मैंने पेस्ट बनाया है मूंग का, उसको इसमें हम डाल लेंगे और उसके बाद गैस का फ्लेम यहाँ पे आपको मीडियम कर लेना है, क्योंकि अगर आप इसे हाई फ्लेम पे बनाएंगे तो हलवा उतना टेस्टी नहीं बनेगा। अगर मीडियम फ्लेम पे आप इसे भूनती हैं तो आपका हलवा इतना ज़्यादा टेस्टी बनेगा, बिल्कुल हलवाई हो जैसे। ये बहुत ही सीक्रेट रेसिपी है, आप ज़रूर इस तरह से बनाइएगा तो आपका हलवा जो है मूंग दाल का बिल्कुल परफेक्ट बनेगा। अब इसे बिल्कुल हम तब तक भुनेंगे जब तक ये अच्छी तरह से घी को एब्जॉर्ब करके और ये एकदम बिल्कुल इसका कलर ब्राउन ना हो जाए। इसे कंटिन्यू हम चलाते रहेंगे। ध्यान रखना है कि हलवे को छोड़ेंगे नहीं या तेज़ आंच करके इसको एक ही बार ब्राउन नहीं करना है। भूनते भूनते ये हलवा आपका एकदम थोड़ा देर बाद खुद ही ब्राउन हो जाएगा, बिल्कुल ऐसा। ये देखिए, अब यहाँ पे हम डालेंगे दूध। तो यहाँ पे देखिए, मैंने जिस कप से लिया था मूंग दाल, उसी कप से यहाँ पे दो कप यहाँ पे मैं डाल रही हूँ। ये देखिए दूध, गैस का फ्लेम यहाँ पे मैंने बिल्कुल लो कर लिया है। एक कप इसमें मैं और डाल दे रही हूँ क्योंकि मुझे दूध थोड़ा कम लग रहा था। अब इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। ध्यान रखना है कि दूध डालते वक्त गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखिएगा, नहीं तो इसमें लम्प्स पड़ सकते हैं। और हो सके तो बल्कि आप गैस का फ्लेम ऑफ ही कर दीजिए कि उसके बाद ही आप ऑन कीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए, मैं थोड़ा सा केसर वाला दूध डालूंगी जिससे कि हलवे का कलर और टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, तो इसमें आप ज़रूर डालिएगा। उसके बाद इसमें अब हमें डालना है शुगर। ये शुगर यहाँ पे आप अपने मिठास के अनुसार कम ज़्यादा कर सकती हैं। तो यहाँ पे मैं डेढ़ कप चीनी ली हूँ, अगर आप चाहें तो आप इसे ज़्यादा भी डाल सकती हैं और कम भी डाल सकती हैं, वो आप अपने स्वाद के अनुसार इसमें मैनेज कर लीजिएगा। अब इसे हम बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स करेंगे जब तक ये शुगर मेल्ट नहीं हो जाए। एक बात का आपको ध्यान रखना है कि घी की मात्रा भरपूर होनी चाहिए इसमें। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक चम्मच घी डाला है, अगर ज़रूरत पड़े तो मैं आगे और भी डालूंगी। अब हलवे को पकाना कितना देर तक है, हलवे को हम तब तक पकाएंगे जब तक ये कढ़ाई ना छोड़ दें। साथ ही इसमें हम डालेंगे, यहाँ पे देखिए मैंने रोस्ट कर लिया था ड्राई फ्रूट्स को, और इसमें थोड़ा सा मगज़ भी डाल लेंगे और इनको अच्छी तरह से चला लेंगे। आप अपने पसंद के अनुसार जो भी ड्राई फ्रूट्स आपके पास हो आप डाल सकती हैं, अगर नहीं है तो आप नहीं भी डाल सकती हैं, लेकिन अगर आप डाल दें तो एक रिच लुक आता है और टेस्ट भी आता है। उसके बाद इसे हम थोड़ा सा इसमें अब घी और डालेंगे। ये देखिए ध्यान रखना है कि घी इसमें आपको एक साथ सारे घी को नहीं डाल देना है, ज़रूरत के अनुसार घी आपको ऐड करते रहना है। इससे क्या होगा कि आपके हलवे में एक शाइन आएगा, एक टेस्ट आएगा और साथ ही इसका टेक्सचर भी बहुत ही अच्छा आता है। तो धीरे धीरे कढ़ाई आप देख सकती हैं कि घी जो है, हलवा जो है कढ़ाई छोड़ रहा है। आप देख सकती हैं कि यहाँ पे घी रिलीज़ हो गया है। अब क्या करना है कि इसमें अब हम डालेंगे थोड़ा सा इलायची पाउडर। इलायची पाउडर इसमें आप ऐड कर लीजिएगा और ये हलवा आपका बनके बिल्कुल तैयार है। अब इसे चलिए सर्व करते हैं और ऊपर से आप इसे थोड़े से ड्राई फ्रूट से गार्निश कर सकती हैं। ये परफेक्ट आपका मूंग दाल हलवा बनके बिल्कुल तैयार है। इसको बनाने में मुश्किल से पाँच से सात मिनट आपको लगेंगे। और ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट करके बताइएगा। साथ ही साथ आप मेरे वीडियो को किस शहर से देख रहे हैं और आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है ये भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से बिना टाइम वेस्ट किए मेरा चैनल Neelam Ki Recipes को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ, अपने फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा ताकि इंस्टेंट परफेक्ट हलवाइयों जैसे मूंग दाल का हलवा कैसे बनाते हैं ये सीक्रेट रेसिपी सभी के पास होनी चाहिए। तो इसी तरह और भी यूज़फुल वीडियो लेके आपसे फिर मिलेंगे, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। Bye, take care.